हेलो एंड वेल्कुम बैक टो मैं चानल ब्राउडिंग बीट्स एंड बियॉंड आज हम बनाएंगे सत्ते नारिन पुजा का प्रसाद चौरत शुर करते हैं आज की रेसिपी प्रसाद बनाने के लिए हमें चाहिए सूजी 100 ग्राम, मैदा 40 ग्राम, शक्कर 130 ग्राम, दूद लगबग 2 कप, घी 1 कप, और इलाइची पाउडर और ड्राइफ फ्लूट्स सबसे पहले कड़ाई में हम घी डालेंगे और घी को थोड़ा सा गरम होने देंगे अब घी गरम हो गया है तो अब हम इसमें सूजी और मैदा डाल के उसे अच्छे से मिला लेंगे हम इसे अच्छे से 10 से 15 मिनिट तक भूनेंगे इसे लगाता चलाते रहेंगे ध्यान रखे आज को धीमी ही रखे कि अरैंगे अब हम इसमें थोड़ा सा दूट डाल के देखेंगे अगर चर्ड करके आवाज आए तो समझ आए कि ये अच्छे से भून चुका है और इसमें बाकी सारा दूट भी डाल दे अच्छे से मिला ले मुझे थोड़ा दूट कम लग रहा है इसलिए मैंने थोड़ा और डाला अब हम इसमें चीनी डाल देंगे और चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए ढकन रखे इसे पकने देंगे भग भग दो मिनट के बाद हम इससे अच्छे से वापस मिला लेंगे और अब हम इसमें इलाइची पाउडर और काजी बदाम के टुकडे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम वापस पांच मिनट के लिए ढकन रखे इसे पकने देंगे पांच मिनट के बाद इसे वापस थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और ग्यास बन कर देंगे हमारा प्रशाद तयार है अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और अपने अनुभव कमेंट करें और हाँ मेरे चानल को सब्स्क्राइब करना मत भूना और बेल आइकोन भी दबाता है कर दो कर दो एंद बागादा हो जाएक रादा शोग्यास ब्सक्राइब कर दो कर दो करें और है